Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं मोनिका। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज है 19 अक्टूबर और सुबह के 10 बजने वाले हैं, 15 मिनट बाकी है और आप सोच रहे होंगे मैं कहाँ हूँ। तो मैं और मेरे हस्बैंड आज आए हैं शिमला। तो अभी अभी हम पहुँचे ही हैं पौने दस बजे के करीब और हम लोग जा रहे हैं यहाँ छोटा शिमला हम उतरे थे, ट्रेंड्स में जा रहे हैं। ये बहुत अच्छा शोरूम है, ट्रेंड्स ब्रांड है। तो यहाँ हम लोग गए थे, कुछ हमें शॉपिंग करनी थी। यहाँ पर मैं पहले भी आई थी मेरी सिस्टर के साथ, उसने मुझे कुर्ती गिफ्ट की है, वो यहाँ से ली थी। तो काफ़ी अच्छी वैरायटी इन लोगों के पास होती है। तो यहाँ हमने शॉपिंग कर ली है, हस्बैंड बिलिंग कर रहे हैं। तो बहुत ही अच्छी और यूनिक वैरायटी इनके पास होती है और सबसे बड़ी बात, बच्चों को साइज़ यहाँ पर प्रॉपर मिल जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जैसे thirty two, thirty three, thirty four, thirty five ये ऑड नंबर वाले भी रहते ही हैं साइज़, तो बहुत अच्छे से परफेक्ट फिट हो जाते हैं। तो यहाँ पर अब हम लोगों ने शॉपिंग कर ली है। उसके बाद यहाँ से हमें एक गिफ्ट मिला है, तो चलिए वो मैं आपके साथ बाद में शेयर करूँगी। और यहाँ से हम लोग अब निकल गए हैं शॉपिंग करने के बाद। और इसके बाद हम लोग गए थे संजौली मेगा मार्ट। तो संजौली मेगा मार्ट में हस्बैंड यहाँ पर जीन वगैरह देख रहे हैं, पर उन्हें पसंद नहीं आई। तो किचन का थोड़ा बहुत सामान मैंने यहाँ से ले लिया था, क्योंकि ऑफ़र रहती है, आजकल दिवाली ऑफ़र चल रहा है। तो बस थोड़ी देर हम यहाँ रहे थे, थोड़ा सा सामान लिया और इसके बाद हम लोग निकल गए थे यहाँ से। और यहाँ से हम टैक्सी पकड़कर सीधा गए थे रिज के ऊपर। तो ये रिज पर है, मॉल रोड है। तो यहाँ पर बहुत भीड़ रहती है और काफ़ी अच्छा लगा यहाँ पर, धूप सेकने को मिली, बहुत ठंडी थी शिमला में। तो हमारे यहाँ अभी रामपुर में इतनी नहीं है। तो थोड़ी देर हम यहाँ रहे, इसके बाद हमने अपना सामान जो है वो मेरे जीजा जी के हैंडओवर कर दिया था। उसके बाद लोअर बाज़ार वगैरह में थोड़ी शॉपिंग की, उसके बाद हम उन्हीं के घर चले गए थे उन्हीं के साथ। तो ये नेक्स्ट डे मॉर्निंग का है, सोकर अभी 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 हम उठे हैं। तो ये बीस अक्टूबर का है और यहाँ मेरी सिस्टर आलू के पराठे बना रही है। बस यहाँ से खाना खाने के बाद मैं पापा के पास गई, वहाँ से हम लोग जो है घर के लिए निकल गए थे रामपुर के लिए।
तो ये रुके हैं हम अपनी फेवरेट जगह पर जहाँ मैं चाय पीने रुकती हूँ। बहुत अच्छी यहाँ टेस्टी चाय बनती है और बहुत अच्छा यहाँ का वेदर होता है। तो आज यहाँ किसी फ़िल्म की की पता नहीं किसी सीरियल कोई चीज़ की शूटिंग हो रही थी तो सेटअप यहाँ पर लग रहा था। आपको मैं दिखाती हूँ, आप देख सकते हैं मेरे पीछे भी है। तो पापा और मैं चाय पी रहे हैं और हस्बैंड ये क्लिप बना रहे हैं। तो यहाँ पर अभी जो काम करने वाले हैं ये लोग लंच कर रहे हैं, तो इनके लिए यहाँ लंच बनाया है। काफ़ी भीड़ थी, काफ़ी लोग थे, उस तरफ को भी लोग थे, तो ज़्यादा मैं नहीं दिखा पाई। तो यहाँ पर किसी चीज़ की शूटिंग होने वाली थी, तो बस वही सेटअप लग रहा था। मुझे लगा चलिए आप लोगों के साथ भी शेयर कर लेते हैं। और इसके बाद हम लोग 10-15 मिनट यहाँ रुके, उसके बाद हम लोग निकल गए थे। धूप काफ़ी अच्छी लगी हुई थी आज, मौसम अच्छा था।
Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो हम लोग पहुंच चुके हैं घर। हम लोग पहुंचे थे साढ़े पाँच बजे के करीब वापस। और आज है लावण्या का बर्थडे। यहाँ पर उसके पापा फ़ोटोज़ ले रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा हम नहीं मना रहे हैं, छोटा सा ही मना रहे हैं। उसके नाना नानी, बुआ, दादा दादी और हम सभी हैं। दो चार बच्चे होंगे यहाँ पड़ोस के। तो चलिए हम लोग तैयारी कर लेते हैं।
तो पापा मम्मी यहाँ बैठे हैं, दादी जी भी बैठी है। ठंड है, ज़्यादा नहीं है। पापा यहाँ पर गुब्बारों में जो है हवा डाल रहे हैं, फुला रहे हैं गुब्बारों को, हस्बैंड भी और मम्मी बैठे हैं। तो बस मम्मी और दादी जो है घर के कपड़ों में ही आ गए हैं। तो इन्हें हमने अचानक से बुला लिया, पहले हमारा इतना बड़ा कुछ करने का प्रोग्राम नहीं था। और यहाँ लावण्या बैलून्स के साथ बहुत खुश हो रही है। और पहले इतना कुछ हमारा प्रोग्राम नहीं था, हमने सोचा था दो चार बच्चे बुला लेंगे क्योंकि हम भी थके होंगे शिमला से जब जाएंगे। तो अचानक से मेरा भाई भी आ गया, आ रहा था किसी काम से, तो मैंने कहा चलो आए हैं तो ठहर जा। और उसके बाद फिर छोटा मोटा हमने मना लिया, तो आप लोगों के साथ भी शेयर किया है। तो I hope आप लोगों को पसंद आएगा।
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Lavanya, happy birthday to you.
तो इस तरह का ये छोटा सा सेलिब्रेशन है जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। ज़रूर बताइएगा कैसा लगा। तो पहले इतना कुछ हमारा नहीं था तो फिर अचानक से हो गया और अच्छा लगता है अचानक से अगर शॉर्ट नोटिस पे सब इकट्ठे हो जाएं, बहुत अच्छा लगता है। जो चीज़ प्री प्लान ना हो एकदम से हो जाए। तो यहाँ मैं लावण्या को केक खिला रही हूँ और छः साल की वो आज हो चुकी है पूरी, सातवें में लग गई है। और ये मेरे मम्मी हैं, मम्मी जी उसे केक खिला रहे हैं। तो मम्मी जी जो है वो भी परेशान हो गए, ये लोग घर के कपड़ों में ही आए हैं। तो तीन बजे के करीब मैंने पापा से कहा था जब हम आधे रास्ते में थे कि पापा जी आप वहाँ आएंगे तो खाना खाकर ही चले जाना, आज लावण्या का बर्थडे है। तो पापा मान गए। और उसके बाद मेरे भाई का फ़ोन आया था कि दी कहाँ पर हो, मैं भी वहाँ कुछ काम से आ रहा हूँ। तो मैंने उसे भी याद दिला दिया कि लावण्या का बर्थडे है। तो फिर मैंने कहा ठहर जाना, तुम भी सुबह निकल जाना, गाड़ी लेकर ही आ रहे हो। तो बस वो भी फिर मान गया। और फिर पापा ने कहा अपनी मम्मी और दादी को बुला लेते, हम दो तो है ही। और सुबह इन लोगों को मार्केट ही जाना था। तो फिर मुझे ये लगा कहाँ पापा अब वापस घर जाएंगे रात में फिर आएंगे। तो मेरा भाई वहाँ ड्यूटी से सीधा निकल गया मायके और वहाँ से दादी और मम्मी को साथ लेकर आ गया। तो हम लोग जैसे पहुँचे वैसे ही मम्मी वगैरह भी थोड़ी देर बाद पहुँच चुके थे, मतलब आधा घंटे के करीब आ, हमें पहुंचकर टाइम हुआ था। उसके बाद मम्मी वगैरह भी पहुंच गए और मम्मी ने गांव में घर में जो है दाल वगैरह चढ़ा दी थी, उबाल दी थी। तो वो भी मम्मी मम्मी को मैंने कहा साथ लेकर आ जाओ। और फिर अब यहाँ केक वगैरह कटिंग करने के बाद मम्मी केक वगैरह बच्चों को दे रही हैं। तो यहाँ लावण्या ने सबको कह रखा था कि आज मेरा बर्थडे है, मम्मा केक लेकर आएगी। तो बच्चे हैं, बहुत खुश रहते हैं बच्चों में। बच्चों को मेरे हिसाब से गिफ्ट वगैरह से उतना प्यार नहीं होता, पैसे से उतना प्यार नहीं होता जितना उन्हें बच्चों के साथ खुशी मिलती है। तो जैसे ही मैं पहुंची उसने सबके पास जाके कह दिया कि मेरा बर्थडे है और केक काटने वाले हैं, आ जाओ। तो फिर सब बच्चों को बुला लिया और ये हमारे किराएदार हैं, बाकी कोई नहीं है। तो बुआ को भी मैंने इसकी फ़ोन किया था, वो यहीं रहती है हमारे पुराने घर में। तो जो मेरे नंदोई है उन्हें किसी चीज़ ने काट लिया था, उस वजह से उन्हें फ़ीवर था, वो लोग नहीं आ पाए। और बाकी मम्मी आ गई थी, पापा आ गए थे, दादू दादी सॉरी दादू नहीं। और उसके बाद किराएदार हमारे सारे आ गए थे। तो एक किराएदार नहीं थी, वो नहीं आई हैं। बाकी बच्चों बच्चे वगैरह हैं और उनकी मम्मियाँ हैं, ज़्यादा कुछ नहीं किया। तो केक ही लेकर आए थे और गुलाब जामुन पापा लेकर आए थे दो के जी। तो बस वही मैंने बच्चों में दे दिया, बिस्किट दो दो दे दिए थे। तो अगर पहले पता रहता कि इतना कुछ करेंगे तो मैं नमकीन वगैरह, टॉफ़ीज़ वगैरह, चॉकलेट्स बच्चों को के लिए लेकर आती। पर चलिए कोई बात नहीं, जो हुआ वो अच्छा ही हुआ।
तो यहाँ पर हम लोगों ने केक वगैरह कट कर लिया, उसके बाद सबको केक दे दिया था। और ये जो सोफ़े पे बैठे हैं, ये दादू दादी है, बहुत लोग आप में से जानते होंगे और बीच में मेरे देवर का बेटा है। तो इसके बाद आठ बज गए थे ये सब करते करते और उसके बाद जाकर हमने खाना बनाया, तड़का लगाया था, मैंने तड़का लगा दिया था, चावल लगा लिए थे और मम्मी ने मेरे साथ हेल्प कर ली थी। और उसके बाद पौने एक बजे हम लोग फ्री हुए, बातचीत कर रहे थे। तो होता ही है ना जिस घर में मैरिज हो वहाँ पर तैयारी रहती है क्योंकि मेरे मम्मी पापा पापा जो है वो मामा है, मामा का यहाँ पर बहुत ज़्यादा रोल रहता है शादी में। आधी शादी मामा जी की ही होती है तो बस उन पे बहुत ज़िम्मेवारी होती है। तो मम्मी वगैरह फ़र्स्ट टाइम जा रहे हैं, उस वजह से उन्हें और ज़्यादा टेंशन रहती है। तो यहाँ पर ये जो बैलून्स पापा ने फुलाए थे, ये मैं बच्चों को दे रही हूँ। मैंने कहा टंगे टंगे क्या करेंगे, बच्चों को दे देती हूँ। तो दो दो तीन तीन ये मैंने निकाल कर बच्चों को दे दिए हैं। तो मैं मना कर रही थी पापा को कि रहने दो, पर पापा नहीं माने। उन्होंने कहा बच्चे खुश होते हैं बैलून से, तो बस पापा ने ये फुला दिए थे और इस तरीके से लगा दिए थे। तो ये मैंने बच्चों में बांट दिए हैं और बहुत खुश है लावण्या, उसे बहुत खुशी हुई। सुबह से हम लोग नहीं थे तो उसका मन भी थोड़ा उदास था और अभी जाकर वो बहुत ज़्यादा खुश हो गई है। तो ये उसने वही वाला ड्रेस पहना है जो उसकी दादी उसके लिए लेकर आई थी। और गिफ्ट वगैरह सब कह रहे थे, आपने पहले नहीं बताया तो हम गिफ्ट लेकर आते। फिर मैंने कहा कोई बात नहीं, बच्चों के लिए आशीर्वाद ही सबसे बड़ी चीज़ है। और ये हम लावण्या के लिए जैकेट लेकर आए थे, हाफ स्लीव्स का जैकेट है। तो वो कह रही थी मम्मा पापा आप मुझे कुछ नहीं लेकर आए, तो फिर हस्बैंड ने अभी दिया है। तो ये जैकेट उसे थोड़ा सा मतलब टाइट हो गया, टाइट तो नहीं है, मीन्स आएगा नहीं ये नेक्स्ट सर्दी तक नहीं आएगा। और अभी अगर अंदर से मोटा स्वेटर डाल लेंगे तो ये थोड़ा टाइट हो जाएगा, तो इसे मुझे अब रिटर्न करवाना पड़ेगा। अब देखते हैं किसके पास भेजूंगी। वैसे थर्टी डेज़ का इस पे लिखा है रिटर्न करने का। तो बस इस तरीके से हम लोगों ने बर्थडे मना लिया, केक सबने खाया, बहुत खुश थे सारे। और उसके बाद खाना वगैरह खाकर बच्चों को सुला दिया था और ख़ुद हम लोग पौने एक बजे के करीब सोए, बातचीत कर रहे थे कुछ। और नेक्स्ट डे हमें जाना था मार्केट, तो मैंने मना कर दिया था मम्मी को मैं नहीं आऊँगी, पर उन्होंने कहा कि चलना ही पड़ेगा, बहुत सारे काम है। तो चलिए फिर अब इसी के साथ इस वीडियो को भी कर देते हैं एंड। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और मेरी आवाज़ थोड़ी सी आपको आज चेंज लग रही होगी क्योंकि मुझे बहुत बुरी तरीके से ज़ुकाम हो रहा है और गला बैठ रहा है। तो चलिए फिर इस वीडियो का एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को subscribe कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, good night, take care.